हेलो, welcome students. मैं Neeru Gupta, associate professor, department of chemistry, government M S college Bikaner. Students, हम बीएससी पार्ट वन के फर्स्ट पेपर की सेकेंड यूनिट का फर्स्ट चैप्टर पढ़ रहे हैं। हमारा चैप्टर है कोवेलेंट बॉन्ड या केमिकल बॉन्डिंग पार्ट वन हमने स्टार्ट किया है और हम इसके दो टॉपिक पढ़ चुके हैं। हमने इंट्रोडक्शन के बारे में बात की थी, उसके बाद हमने वैलेंस बॉन्ड थ्योरी क्या है, उसके मेन पॉस्टुलेट्स क्या हैं, उसके लिमिटेशंस क्या हैं, वो हम पढ़ चुके हैं। और अलग-अलग ऑर्बिटल्स में किस तरह ओवरलैपिंग होती है और सिग्मा तथा पाई बॉन्ड का निर्माण होता है, वो हमने अपने पिछले लेक्चर्स में पढ़ा है। हमारा आज का टॉपिक है directional characteristics of covalent bond, यानी कि सहसंयोजक बंधों में दिशात्मक अभिलक्षण। हम इस टॉपिक को अपने पिछले टॉपिक से ही रिलेट करेंगे। हमारे पास जो कुछ प्राइमरी एक इंफॉर्मेशन है, कुछ जो जानकारी है, वो क्या है। Pauling and Slater modified VBT of Heitler and London to account for the directional characteristics of covalent bond. Pauling और स्लेटर ने वीबीटी जो हिटलर और लंदन के द्वारा प्रस्तुत की गई थी, उसके उपयोग करते हुए उसको मॉडिफाई किया और उसके द्वारा covalent bonds में या सहसंयोजक बंध बंधों में दिशात्मक गुणों को या दिशात्मक अभिलक्षणों को समझाने की कोशिश की। उनके अनुसार covalent bond is formed by the overlapping of atomic orbitals. Covalent bond यानी कि सहसंयोजक बंध कब बनेगा? जब परमाणुवीय कक्षक अतिव्यापन करेंगे। And these orbitals must contain unpaired electrons of opposite spin which are neutralized due to overlapping. ये जो परमाणुवीय कक्षक अतिव्यापन में भाग लेंगे, उनका एक विशेष गुण है कि उनमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन्स होंगे जिनका चक्रण विपरीत होगा और जब इनकी ओवरलैपिंग होगी तो ये न्यूट्रल या उदासीन हो जाएगी। The bonded pair of electron is localized between the combining atom. जो दो एटम, जो दो परमाणु आपस में संयुक्त हो रहे हैं, उनके इलेक्ट्रॉन्स की जो युग्मित पेयर है, जो युग्म है, वो दोनों के बीच स्थित रहता है। And the bond strength of bond depends upon the magnitude of the overlapping of atomic orbital. और उस बंध की बंध सामर्थ्य एटॉमिक ऑर्बिटल या परमाणुवीय कक्षक जो अतिव्यापन में भाग ले रहे हैं, उनके अतिव्यापन के परिमाण पर भी निर्भर करती है। The greater the overlap, the stronger will be the bond. अर्थात अतिव्यापन जितना ज़्यादा होगा, बनने वाला बंध उतना ही मजबूत होगा या स्ट्रॉन्ग होगा। And in this state the nuclear repulsion is minimum and the attractive force is maximum. और इस स्थिति में हम ये कह सकते हैं कि जो नाभिकीय प्रतिकर्षण है वो तो न्यूनतम हो जाएगा और जो आकर्षण बल है उनका मान अधिकतम होगा। The valence orbital of the elements undergo proper hybridization before bond formation. Hybridization वैसे हमारा आने वाला टॉपिक है, लेकिन यहाँ हम इसका जिक्र करते हैं वो ये कि जब वैलेंस ऑर्बिटल्स यानी कि संयोजी कक्षक किसी भी तत्व के बॉन्ड बनाना बॉन्ड बनाना स्टार्ट करते हैं या बॉन्ड बनने से पहले उनका संकरण होता है। So the structure of the molecule is governed by the type of hybridization. हम ये कह सकते हैं कि किस प्रकार का मॉलिक्यूल या अणु बनेगा या उसकी कैसी संरचना होगी, इस बात का निर्धारण कौन करता है, उसकी उसमें किस तरह का हाइब्रिडाइजेशन या किस प्रकार का संकरण होगा। As S orbital is spherically symmetrical, it has no preferential direction. हम जानते हैं कि एस कक्षक गोलाकार होते हैं, सममित गोलाकार होते हैं, इसलिए उनका कोई निश्चित दिशा या कोई डायरेक्शन नहीं होती। तो हम ये बात यहाँ कंसीडर करेंगे कि S orbital is not centralised in a definite direction, यानी कि एस कक्षकों का कोई एक निश्चित दिशा में सेंट्रलाइज्ड नहीं होते या केंद्रीकृत नहीं होते। But P orbitals and d orbitals will tend to form bonds in the direction of maximum electron density. लेकिन एस के विपरीत यदि हम पी और डी ऑर्बिटल्स को देखें तो हम ये देखते हैं कि ये जब बॉन्ड बनाते हैं तो इनका ओरिएंटेशन या इनकी दिशा उस तरफ होती है जहाँ इलेक्ट्रॉन का घनत्व अधिकतम होता है। P electron, P orbitals lie along X, Y and Z X, Z axis and are present at an angle of 90 degree to each orbital. हमने शेप्स ऑफ ऑर्बिटल पढ़ा था, तब ये देखा था कि पी ऑर्बिटल तीन प्रकार के होते हैं, पी एक्स, पी वाई और पी जेड, और ये जो तीनों ऑर्बिटल्स हैं वो एक्स, वाई और जेड अक्षों पर एक दूसरे से परस्पर 90 डिग्री के कोण पर स्थित होते हैं। The D F and orbitals also have directional characteristics. इसी तरह से जो डी और एफ ऑर्बिटल है उनके भी प्रॉपर दिशात्मक अभिलक्षण या गुण होते हैं। Hence due to this property P, D and F orbitals are able to form directional bond. अर्थात हम ये कह सकते हैं कि एस तो नहीं, लेकिन पी, डी और एफ ऑर्बिटल एक निश्चित दिशा में कोवलेंट बॉन्ड या डायरेक्शनल दिशात्मक बंध बनाते हैं। अब हम दो एग्जाम्पल लेंगे और उससे इस बात को थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहला एग्जाम्पल है formation of ammonia molecule. Ammonia के अणु का निर्माण किस तरह से होता है?
अमोनिया एन एच थ्री है, जिसमें सेंट्रल एटम है एन, यानी कि नाइट्रोजन। और नाइट्रोजन का जो इलेक्ट्रॉनीय विन्यास है वो होता है one s two, two s two, two p x one, two p y one and two p z one. It means nitrogen has five valence electrons, यानी कि दो टू एस में है और तीन टू पी में है, out of which three are unpaired, जिसमें हम देख रहे हैं कि तीन अयुग्मित हैं। These unpaired electrons are in p x, p y and p z orbitals, which are at 90 degree. Now these p orbitals overlap with one s orbital of three H atom. ये जो तीन अयुग्मित इलेक्ट्रॉन जिनमें उपस्थित है पी ऑर्बिटल्स, वो तीन हाइड्रोजन के वन एस ऑर्बिटल्स के साथ ओवरलैपिंग करेंगे and form three sigma bonds, और हमें तीन सिग्मा बंध प्राप्त होंगे। Now these three bonds are laying along X, Y and Z axis, so the angle between orbitals must be 90. अब चूंकि ये जो तीनों कक्षक हैं वो 90 डिग्री के कोण पर एक दूसरे के साथ बॉन्ड बना रहे हैं, तो इनका जो बंध कोण है वो 90 डिग्री होना चाहिए, but H N H angle is 107.30 degree. लेकिन एक्चुअली अमोनिया में जो हाइड्रोजन नाइट्रोजन हाइड्रोजन बॉन्ड होता है वो 107.30 डिग्री का होता है। And the difference in angle occurs due to the mutual repulsion between hydrogen atoms and due to the hybridization which makes bond angle greater. और इसकी क्या वजह है मुख्य कि ये जो बंध कोण में जो अंतर आया है ये हाइड्रोजन एटम्स के परस्पर प्रतिकर्षण के कारण होता है, और दूसरा इसका मुख्य कारण है कि इसमें जो हाइब्रिडाइजेशन या संकरण होता है वो भी इस बंध कोण को परिवर्तित कर देता है या 90 डिग्री से बढ़ाकर 107 करता है। ये इस चित्र के द्वारा आपको और अच्छे से समझ में आएगा। नाइट्रोजन का स्ट्रक्चर है हमारे पास two s two, two p three और एक वन एस ऑर्बिटल हाइड्रोजन का है, तीन हाइड्रोजन इसके साथ संयुक्त होंगे और हाइब्रिडाइजेशन भी हमने इसमें यहाँ शो किया है वो है एस पी थ्री। और इस तरह से अमोनिया का मॉलिक्यूल जो कि 90 डिग्री के कोण पे होना चाहिए, या अगर हम संकरण की भाषा में बात करें तो 109 डिग्री होना चाहिए, क्योंकि ये चतुष्फल की आकृति होती है जब एस पी थ्री संकरण होता है। लेकिन यहाँ ये बंध कोण ना तो 90 डिग्री का है और ना ही 109 डिग्री का है। एक्चुअली ये बॉन्ड एंगल 107.30 का होता है। तो ये डायरेक्शनल प्रॉपर्टीज़ के आधार पर हम अमोनिया के मॉलिक्यूल की संरचना या अमोनिया के अणु का निर्माण समझा सकते हैं। इसी प्रकार हम दूसरा एग्जाम्पल लेंगे फॉर्मेशन ऑफ वाटर मॉलिक्यूल, यानी कि जल का अणु जब बनता है तो किस तरह से उसकी स्ट्रक्चर डायरेक्शनल प्रॉपर्टीज़ के कारण बदल जाती है।
The central atom present in water is oxygen. ये आप जानते हैं कि ऑक्सीजन इसमें सेंट्रल एटम है या केंद्रीय परमाणु है और उसका इलेक्ट्रॉनीय विन्यास होता है one s two, two s two, two p x two, two p y one and two p z one. यहाँ आप देख रहे हैं कि ऑक्सीजन के पास दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं और ये दी दो ऑर्बिटल दो हाइड्रोजन के वन एस ऑर्बिटल्स के साथ ओवरलैप करके दो सिग्मा बॉन्ड बनाते हैं। लेकिन यहाँ बॉन्ड एंगल हमारे पास एच ओ एच जो बॉन्ड एंगल है वो 104.5 डिग्री का है। आप इस थ्री डायमेंशनल डायग्राम में देखेंगे जो रेड आउटलाइन है वो एक टेट्राहेड्रन की है, एक चतुष्फलक की है, लेकिन जो ब्लैक लाइंस हैं वो शो करती हैं इलेक्ट्रॉन के पेयर्स को। तो ये जो स्ट्रक्चर है, ये जो बॉन्ड एंगल है, इसकी क्या वजह है? In water molecule the two O H bonds are formed due to S P overlap. S P overlapping होती है, पी ऑर्बिटल ऑक्सीजन के हैं और एस ऑर्बिटल्स हाइड्रोजन के हैं। The two p y orbital of oxygen atom overlap with one s orbital of one H atom and the two p z overlaps with another H atom of another s orbital of H atom. यानी कि ऑक्सीजन का जो टू पी वाई ऑर्बिटल है वो एक हाइड्रोजन के वन एस ऑर्बिटल के साथ और जो टू पी जेड ऑर्बिटल है वो दूसरे हाइड्रोजन के वन एस ऑर्बिटल के साथ ओवरलैप करता है या अतिव्यापन करता है। The angle should be 90 degree but actually it is 104.5. Now due to the ionic nature of OH bond there is a repulsion between OH bonds. क्योंकि OH बंध की जो प्रकृति होती है वो काफ़ी हद तक आयनिक होती है, तो वहाँ OH बंध के बीच में प्रतिकर्षण होता है and due to which the bond angle expands. इसकी वजह से बॉन्ड एंगल या बंध कोण बढ़ जाता है। The other reason is the expansion of bond is due to hybridization. ये बात हम अभी आगे फिर पढ़ने वाले हैं कि संकरण का प्रकार भी इस बॉन्ड एंगल में परिवर्तन का मुख्य कारण है। In moving down a group electronegativity decreases and size increases, hence bond length increase. और जब बॉन्ड लेंथ इंक्रीज होती है तो रिपल्शन कम होता है और बॉन्ड एंगल बढ़ जाता है। Hence the bond formed by the overlap of s orbitals are non directional. अर्थात हम ये कह सकते हैं इस पूरे डिस्कशन के बाद कि जो एस ऑर्बिटल्स के ओवरलैपिंग या अतिव्यापन से बंध बनते हैं वो दिशात्मक नहीं होते या नॉन डायरेक्शनल होते हैं। Hybrid orbitals have definite shape. संकरित कक्षा को कोई एक निश्चित शेप होती है, एक आकृति होती है। Therefore according to the type of hybridization symmetrical structure of the molecule can be studied. अर्थात हम हाइब्रिडाइजेशन या संकरण के प्रकार पर ही एक सममित संरचना किसी अणु की कैसी होगी इस बात की स्टडी करते हैं।
Due to the presence of lone pair symmetrical structures will change into unsymmetrical shape. ये भी हमारे इस लेक्चर का भाग रहेगा कि आगे V S E P R जिसमें कि लोन पेयर का फैक्टर बहुत ज़्यादा प्रभावी होता है, जहाँ सममित संरचनाएँ कुछ असममित संरचनाओं में बदल जाती हैं, वो हम इस लेक्चर में आगे पढ़ने वाले हैं। लेकिन दिशात्मक गुणों में या डायरेक्शनल प्रॉपर्टीज़ में आज हमारे जो इस पूरे लेक्चर का लास्ट सेंटेंस है वो ये रहेगा कि these fact show that covalent bonds are directional, अर्थात सहसंयोजक बंध डायरेक्शनल या दिशात्मक गुण रखते हैं। हमारा ये जो टॉपिक है ये आने वाले टॉपिक के साथ जो कि हाइब्रिडाइजेशन से संबंधित है उसके साथ बहुत ज़्यादा रिलेट करता है, और साथ ही जो हमने पिछले लेक्चर में ओवरलैपिंग पढ़ी थी उसके साथ भी। एक्चुअली ये ये जो टॉपिक है वो आपके पिछले और आने वाले लेक्चर के बीच की कड़ी है, तो आप इसे बहुत ध्यान से पढ़ें एक बार, और इससे जो हमने पहले पढ़ा था और जो हम आगे पढ़ने वाले हैं वो किस तरह से रेलेवेंट होंगे, किस तरह से संबंधित होंगे, ये आप आने वाले लेक्चर्स में अच्छे से देख पाएंगे। तो हम अगले लेक्चर में हाइब्रिडाइजेशन से आपको रूबरू कराएंगे। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।